भगवान श्री कृष्ण का जन्म कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को हुआ था। जन्माष्टमी के दिन लोग भगवान कृष्ण का आशीर्वाद पाने के लिए व्रत रखने के साथ साथ भजन और अनुष्ठानों के साथ भगवान कृष्ण की पूजा करते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार भगवान श्री कृष्ण का जन्म रात 12 बजे हुआ था। इस दिन रात में 12 बजे कुछ उपाय करने से सुख समृद्धि और खुशहाली और तरक्की मिलती है। जन्माष्टमी के दिन संतान प्राप्ति के लिए संतान गोपाल स्तोत्र का पाठ करें। इसकी शुरुआत करने के लिए जन्माष्टमी से शुभ दिन कोई नहीं है। इससे जल्द संतान सुख की प्राप्ति होती है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जन्माष्टमी के दिन दक्षिणावर्ती शंख में जल भरकर भगवान श्री कृष्ण का अभिषेक करें। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी भी प्रसन्न होती है और व्यक्ति की हर मनोकामना पूरी होती है। जन्माष्टमी के शुभ दिन पर श्री कृष्ण को जटा वाला नारियल और ग्यारह बादाम चढ़ाने चाहिए। ऐसा करने से सभी कार्य पूरे होते हैं और किसी भी तरह की रुकावट नहीं आती है। शास्त्रों के अनुसार जन्माष्टमी की रात 12 बजे भगवान श्री कृष्ण जी का केसर और दूध से अभिषेक जरूर करें। ऐसा करने से जीवन में सुख समृद्धि आती है। जन्माष्टमी के दिन श्री कृष्ण जी की पूजा करते समय उन्हें उनकी पसंदीदा चीज़ें जैसे मोरपंख, गाय के दूध से बनी खीर, पंचामृत, मिठाई, मक्खन आदि अर्पित करना ना भूलें। श्री कृष्ण को माखन मिश्री बहुत पसंद होती है। उन्हें माखन का भोग लगाने से वे विशेष कृपा बरसाते हैं। श्री कृष्ण की गाय के दूध से पूजा करनी चाहिए और पंचामृत जरूर चढ़ाना चाहिए। इससे प्रेम संबंधों में आ रही बाधाएं दूर हो जाएगी। अगर आपकी आय नहीं बढ़ रही है या नौकरी में प्रमोशन नहीं हो रहा है तो जन्माष्टमी के दिन सात कन्याओं को घर बुलाकर खीर या सफ़ेद मिठाई खिलाएं। इसके बाद लगातार पाँच शुक्रवार करें, इससे जल्द नौकरी मिल जाएगी। जन्माष्टमी के दिन पीले चंदन या केसर में गुलाब जल मिलाकर माथे पर टिक्का या बिंदी लगाने से जीवन में सुख समृद्धि आती है।